हे फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही मसालेदार began ka bharta। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ कुछ सब्जियाँ ली हैं हमने, तीन से चार मध्यम आकार के आलू, दो से तीन टमाटर, दो से तीन मध्यम आकार के प्याज। इन सबको आपको उबाल लेना है और उसके बाद चार से छः आप बैगन लीजिए। बैगन को हमने गैस में अच्छी तरह से भून लिया है। भूनने के बाद उसके छिलके उतार दिए हैं। तो ये सारी सब्जियाँ एक साइड रख लीजिए आप। इसके बाद हम तीन से चार टमाटर लेंगे, एक से दो मध्यम आकार की प्याज, थोड़ा सा अदरक, दस से बारह लहसुन की कलियाँ, एक पिंच हींग ली है, आठ से दस बारीक कटी हुई हरी मिर्च। तो देखिए पैन गरम कीजिए, पैन में तेल गरम कीजिए। इसमें हमने सबसे पहले हींग डाली है, उसके बाद लहसुन की आठ से दस कलियाँ आपने जो काट के रखी थी वो डालेंगे। इसके बाद इसमें गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएंगे। इसके बाद आप इसमें अदरक डालिए थोड़ा सा और इस इसे हम गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएंगे। ये देखिए इस तरीके से जब ये पक जाए तो उसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालिए, प्याज डालेंगे इसमें हम और इसको अच्छी तरह से चला लेंगे। ध्यान रखिएगा इसमें गैस का फ्लेम आप लो रखिएगा। इसके बाद जो हमने अलग से सब्जियां उबाल के रखी थी वो हम उन सब्जियों को मैश कर लेंगे अच्छी तरह से। इसमें आलू हैं, टमाटर हैं, दो से तीन प्याज हैं और बैगन है। देखिए शायद हमारी प्याज हो चुकी है। इस तरीके से आप इन सब्जियों को मैश कर लीजिएगा। इसके बाद हम इसमें एक से दो चम्मच लाल मिर्च डालेंगे, स्वादानुसार नमक डालेंगे। और इसी मसाले के डालने के साथ हम इसको मैश कर लेंगे एक बार और अच्छी तरीके से मसालों को इसमें मिक्स कर लीजिए। देखिए यहाँ पर हमारी प्याज हो चुकी है। इसके बाद हम बारीक कटे हुए टमाटर डालेंगे। अच्छे तरीके से चला लीजिए। टमाटर जब पक जाएं उतनी देर तक हम इसमें ढक्कन ढककर रखेंगे। मीडियम से लो फ्लेम रखना है आपको गैस का। ये देखिए हमारे टमाटर पक चुके हैं। अब इसमें मैश की हुई सब्जियां डालेंगे।
अच्छे से चला लेंगे। इसके बाद हमको इसे चार से पाँच मिनट लो फ्लेम पर पकाना है। ज़्यादा नहीं पकाएंगे क्योंकि सब्जियां हमने ऑलरेडी बॉईल करके रखी हुई थी। चार से पाँच मिनट पकाने के बाद ये देखिए इस तरीके से हमारा भरता तैयार हो चुका है। अब इसमें हम ग्री हरी धनिया डालकर सर्व करेंगे।